Hello learners, welcome to my YouTube channel We Learning. I am Priya Barnewal. I have qualified NTA NET in Commerce subject. So friends, through this YouTube channel, I am going to help you in your NET JRF journey. और आज हम NTA NET paper one का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट यूनिट करने वाले हैं जो है COMMUNICATION। इससे काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं तो ध्यान से सुनना। COMMUNICATION में हम करेंगे मीनिंग, उसके नेसेसरी एलिमेंट्स एंड उसके classification. So let's begin the class. हाँ देखो, अभी COMMUNICATION, ये COMMUNICATION वर्ड कहाँ से आया है? तो ये लैटिन वर्ड कम्युनीज और कम्युनिकेरे से निकला है। ओके, इसका मतलब है टू शेयर और टू मेक कॉमन। मीन्स किसी भी इंफॉर्मेशन को कैसे कॉमन करना है, किसी भी इंफॉर्मेशन को कॉमन करने की जो प्रोसेस होती है ना, बस उसी को COMMUNICATION बोलते हैं। अब हम अगर अपने डेली लाइफ में देखो, देखें, मतलब इसको इजी लैंग्वेज में समझना चाहें तो COMMUNICATION का मतलब है बात, बातें करना। ओके, एक दूसरे के साथ अपने आइडियाज़, कंसेप्ट्स या जो भी हम सोचते हैं या हमारे पास कुछ नोट्स पड़े हुए, लिखे हुए चीज़ें हैं, वो दूसरों तक शेयर करना या लिख कर दूसरों को अपनी भावनाओं, अपने, अपनी बातों को पहुंचाना, उसको बोलते हैं COMMUNICATION। तो COMMUNICATION एक कंटिन्यूअस एंड अनएंडिंग प्रोसेस है। मतलब क्या है? Continuous and unending process means ये कभी नहीं थमता, ये कंटिन्यूअसली चलता रहता है। ओके, अब जैसे मैं ये वीडियो अपलोड कर रही हूँ, मैं अपनी बातों को आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रही हूँ। अब आपको अगर ये अच्छी लगेंगी तो आप फीडबैक दोगे, या आपको कुछ क्वेरी हुई या आप चाहते हो मैं इसमें कुछ इम्प्रूवमेंट करूँ तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताओगे, फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में उसको सही करने की कोशिश करूँगी, आपको रिप्लाई करूँगी और फिर से आप रिप्लाई करोगे या आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करोगे। तो इस तरह से COMMUNICATION एक अनएंडिंग प्रोसेस है, ये चलता ही रहता है, कभी नहीं थमता, बातें नहीं खत्म होती हमारी, ठीक है। और COMMUNICATION एक, COMMUNICATION is pervasive in nature. COMMUNICATION nature में कैसा है? परवेसिव है। परवेसिव का मतलब है ये हर जगह है। COMMUNICATION ऐसी कोई जगह नहीं है जहाँ COMMUNICATION नहीं होती। ओके, ये किसी भी लेवल पे ले लो, कोई सा भी ऑर्गेनाइजेशन देख लो, डिपार्टमेंट देख लो, घर पे देख लो, बाहर देख लो, हर जगह COMMUNICATION होता है। इनफैक्ट हम घर पे या कहीं भी अकेले भी बैठे हैं ना, फिर भी हम कुछ ना कुछ सोचते रहते हैं, खुद से ही कम्युनिकेट करते रहते हैं। ओके, तो इसलिए COMMUNICATION परवेसिव होता है नेचर का।
अब communication is a two way process. Two way process means communication दो तरफ से प्रोसेसिंग होती है COMMUNICATION में। मींस एक सेंडर और एक रिसीवर, जो सेंड कर रहा है मैसेज, जो अपनी बातों, बातों को बताना चाह रहा है, और रिसीवर जो उसकी बातों को सुन रहा है। ओके, तो COMMUNICATION में दोनों तरफ से प्रोसेसिंग चलती है। एक अपनी बातों को बता रहा है, फिर दूसरे ने रिप्लाई किया, फिर उसने, फिर सेंडर ने भी बोला, फिर रिसीवर ने बोला। तो इस तरह से COMMUNICATION में दोनों तरफ से प्रोसेसिंग होती रहती है। हाँ, अब देखो, अब हम करते हैं, अच्छा ये एक चीज़ मुझे बतानी है, देख लो, COMMUNICATION में जितना इम्पोर्टेंट सेंडर का मैसेज सेंड करना है ना, उतना ही इम्पोर्टेंट रिसीवर का फीडबैक देना भी होता है, तभी उसे इफेक्टिव COMMUNICATION बोलते हैं। ओके, मीन्स अगर सेंडर बोलकर चला गया और किसी ने उसका रिप्लाई नहीं करा, रिसीवर ने बोला नहीं, उसकी बातों को समझा नहीं, डिकोड नहीं करा, तो फिर COMMUNICATION का मतलब ही नहीं बनता है, फिर COMMUNICATION हुआ ही नहीं। ओके, तो COMMUNICATION में जितना सेंडर इंपॉर्टेंट है, सेंडर का इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करना इंपॉर्टेंट है, उतना ही इंपॉर्टेंट होता है रिसीवर का, अ, उस फीडबैक देना। देखो, तो अभी हम करते हैं COMMUNICATION के एलिमेंट्स। तो इम्पॉर्टेंट एलिमेंट्स ऑफ COMMUNICATION, तो इसमें हम क्या करेंगे, COMMUNICATION के मेन पार्ट्स क्या हैं, किन चीज़ों से COMMUNICATION बनता है। ओके, लाइक देखो सब्जी के मेन पार्ट्स क्या है, तो सब्जी तभी बनेगा जब हमारे पास नमक है, हल्दी है, ठीक है, ये तो मेन है भाई, मस्ट है, ये चाहिए तभी सब्जी रेडी होगा। तो वैसे ही COMMUNICATION में तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, वो है सेंडर, COMMUNICATION चैनल और रिसीवर। ये तीन मिलकर ही COMMUNICATION को कंप्लीट करते हैं। तो अब सेंडर कौन है, लाइक लाइक अगर यहाँ देखो मैं आपको इन्फॉर्मेशन दे रही हूँ तो मैं हुई सेंडर, जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है वो होता है सेंडर। अब COMMUNICATION चैनल क्या है, तो मैं जिसके माध्यम से आप तक पहुँचाने की कोशिश कर रही हूँ, किसी भी इंफॉर्मेशन को किस जिस माध्यम से पहुँचाने की कोशिश कर रही हूँ ना, तो उस माध्यम को बोलते हैं COMMUNICATION चैनल। ओके, लाइक यहाँ मैं यूट्यूब यूज़ कर रही हूँ अपनी बातों को आप तक पहुँचाने के लिए, तो यहाँ यूट्यूब हो गया COMMUNICATION चैनल। अब रिसीवर, तो रिसीवर कौन है, रिसीवर हुए आप, आप इंफॉर्मेशन ले रहे हो। ओके, तो जिसने इंफॉर्मेशन रिसीव करा, जिसने फीडबैक दिया, वो होता है रिसीवर। ओके, अच्छा, अभी देखो ये है हमारा, अब हम करते हैं COMMUNICATION के क्लासिफिकेशन। हमने COMMUNICATION के मीनिंग्स देखे, उसके कुछ फीचर्स देखे, like COMMUNICATION is a continuous process, two way process, pervasive होता है नेचर में। अब हम आगे करेंगे COMMUNICATION के क्लासिफिकेशन। तो COMMUNICATION के क्लासिफिकेशन में ना, तो COMMUNICATION को दो पार्ट्स, दो तरीके से हम क्लासीफाई कर सकते हैं। एक तो on the basis of medium employed, कि हम किस माध्यम से, अ, लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुँचा रहे हैं, हमारा माध्यम क्या है इंफॉर्मेशन पहुँचाने का। ओके, और एक देखते हैं हम, अ, कि हम किस, to whom the message is addressed, मैं किसे मैसेज भेज रही हूँ, ये जो मैसेज मैं दे रही हूँ वो कौन है, किसे मैसेज भेज रही हूँ, इसके बेसिस पे भी क्लासिफिकेशन होता है। तो communi-, classification on the basis of medium employed, इसमें क्या क्या आते हैं, इसमें है verbal communication, non verbal communication and meta communication. Okay, और classification according to the number of persons to whom the message is addressed. तो इसमें क्या क्या आता है, इसमें आता है आपका interpersonal communication, intrapersonal communication, transcendental, group communication and mass communication. तो ये सब हम वन बाय वन पढ़ेंगे, बट क्योंकि ये, अ, बहुत लेंदी हो जाएगा तो इसलिए आज हम सिर्फ verbal and non verbal communication करेंगे। ओके, और ये सारे और जो बच रहे हैं पॉइंट्स वो हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने की कोशिश करेंगे। देखो अभी Verbal Communication, तो Verbal Communication क्या है? तो Verbal Communication का मतलब है वर्ड्स को, शब्दों को यूज करके जब हम कम्युनिकेट कर रहे हैं लोगों के साथ। ओके, जब हम अपनी बातों को शब्दों का प्रयोग करके दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं तो उसको बोलते हैं Verbal Communication। अब शब्दों का प्रयोग कैसे करते हैं, या तो बोल कर करेंगे या लिख कर करेंगे। ओके, और तो COMMUNICATION में क्या क्या आता है? Speaking, listening, writing, reading and thinking. जब मैं बोल रही हूँ तो शब्द, शब्दों का प्रयोग होगा, जब मैं सुन रही हूँ तो भी मैं वर्ड्स को ही सुनूँगी ना, और जब मैं लिख रही हूँ तो भी शब्द आ रहे हैं, सु-, मैं पढ़ रही हूँ या मैं कुछ सोच भी रही हूँ तो भी शब्द आ रहे हैं। या कभी सोच देखो बिना वर्ड्स के, बिना किसी शब्द के प्रयोग किए आप सोच कर देखो, नहीं सोच पाओगे। तो थिंकिंग, सोचने में भी Verbal Communication यूज़ होता है। अगर एग्जाम में पूछे था थिंकिंग में कौन सा COMMUNICATION यूज़ होता है तो Verbal Communication यूज़ होता है।
अब देखो Verbal Communication में हमें ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना, ये एक्रोनिम, ये एक्रोनिम क्या है? के आई डबल एस, किस। तो इसका इस फुल फॉर्म है इसकी keep it short and simple. Means communication को, Verbal Communication मीन्स वैसे कम्युनिकेशन जिसमें हम शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं उनको हमेशा शॉर्ट एंड सिंपल रखना है। अब मैं बहुत लंबी चौड़ी बात फालतू की कुछ भी बोलकर बनाकर बोले जा रही हूँ, उसका तो कोई मतलब नहीं बनता, कोई इंटरेस्टेड भी नहीं होगा सुनने में। ओके, और मैं या मैं बहुत डिफ़िकल्ट वर्ड्स यूज़ कर रही हूँ आपको बताने के लिए, कुछ भी इंफॉर्मेशन देने के लिए, तो वो आपके लिए डिफ़िकल्ट होगा, है ना। तो कम्युनिकेशन में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम कम्युन-, Verbal Communication कर रहे हैं तो उसको शॉर्ट रखें एंड सिंपल रखें। ओके, अब देखो Verbal Communication का एग्जाम्पल क्या है, तो books, letters, text, magazine, lectures, presentation, speeches, इन सभी चीज़ों में हम स्पीच दे रहे हैं तो शब्द का प्रयोग हो रहा है, हम प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो शब्द का प्रयोग हो रहा है, मैगजीन पढ़ रहे हैं, टेक्सटिंग कर रहे हैं, बिना शब्द के तो होगा नहीं, उसमें भी शब्द चाहिए। ठीक है, तो ये हो गया अपना Verbal Communication। अब आगे चलते हैं। हाँ देखो, तो अभी Verbal Communication में ना, Verbal Communication का दो पार्ट है। क्या है? एक है ओरल और एक है रिटन। ठीक है, अब मैं अगर वर्बल मीन्स शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं हम, राइट, तो शब्दों का यूज़ कर रहे हैं तो या तो हम बोलकर लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाएँगे या लिख कर। ठीक है, तो जब हम बोलकर इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं ना तो उसको बोलते हैं ओरल कम्युनिकेशन, और जब हम लिख कर इंफॉर्मेशन पहुंचा रहे हैं तो उसको बोलते हैं रिटन कम्युनिकेशन। अब हमारा ओरल कम्युनिकेशन में क्या आता है, तो ओरल कम्युनिकेशन मीन्स जब हम बोल रहे हैं थ्रू माउथ, माउथ के थ्रू जब इंफॉर्मेशन जा रही है दूसरों तक। अब आप लोगों ने एग्ज़ाम दिया होगा, मतलब अपने स्कूल में ओरल टेस्ट तो दिए होंगे सबने, तो ओरल टेस्ट में क्या होता था, ओरल टेस्ट में लिखवाते नहीं थे, टीचर क्वेश्चन कर रहे हैं, बोलकर आपको बोलकर आंसर देना है, है ना। तो ओरल कम्युनिकेशन में इंफॉर्मेशन को माउथ के थ्रू पहुंचाते हैं। अब देखो, तो ओरल कम्युनिकेशन, तो हमारा ओरल कम्युनिकेशन कैसा होता है, या तो वो फेस टू फेस कम्युनिकेशन होगा, या जब मैं फ़ोन पे बात कर रही हूँ, या मैं टेलीकॉन्फ्रेंस कर रही हूँ, या मैं वीडियो कॉल कर रही हूँ, ठीक है, तो बोल रहे हैं ना हम चीज़ों को, शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, तो वो हो गया ओरल कम्युनिकेशन।
अब ओरल COMMUNICATION जनरली हम यूज़ कहाँ करते हैं? इंटरव्यूज़ में यूज़ करते हैं, meetings, negotiation, lecture, speeches, seminar, workshop, इन सब में क्या यूज़ होता है? ओरल COMMUNICATION, ठीक है। बोलकर, बोलकर हम अपनी बात को लोगों तक पहुँचा रहे हैं, शब्दों का प्रयोग तो कर रहे हैं, लेकिन कैसे? बोलकर। इंटरव्यूज, मीटिंग्स, इन सब में बोलकर इंफॉर्मेशन पहुँचा रहे हैं। तो ये हो गया आपका ओरल COMMUNICATION। अब हम चलते हैं रिटन COMMUNICATION पे। तो रिटन COMMUNICATION कैसा होता है? जब हम शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं, कैसे? लिख कर, लिख कर इंफॉर्मेशन पहुँचा रहे हैं। अब इसमें ना लिख कर मतलब सिर्फ हाथ से लिखा हुआ नहीं, लिख कर मतलब देखो written words, graph, chart, diagram, sketches, drawings, images. अब जो हमारी, अब जो इमेजेस होते हैं ना, फोटोज देखते हैं हम, तो वो क्या है? वो भी रिटन COMMUNICATION ही है। ओके, वो भी रिटन COMMUNICATION है, क्योंकि COMMUNICATION को में, Verbal COMMUNICATION में कोई भी अगर वो रिटन है, टाइप्ड है या प्रिंटेड है, तो वो किसमें आएगा? वो आएगा रिटन COMMUNICATION में, ठीक है। और रिटन COMMUNICATION में it may be transmitted using hand delivery use करते हो आप, पोस्ट यूज़ कर रहे हो, ईमेल, फैक्स, एसएमएस, ये सब यूज़ करके जब इंफॉर्मेशन पहुँचा रहे हो ना दूसरों तक लिख कर, तो वो हो गया आपका रिटन COMMUNICATION। हाँ, अभी आगे चलते हैं। देखो अभी ये है आपका Non Verbal COMMUNICATION। हमने क्या कर लिया? मीनिंग कर लिया, हमने एलिमेंट्स देख लिए और वर्बल हो गया, वर्बल में दो पार्ट्स थे वो भी देख लिए हमने। अब आगे करते हैं Non Verbal COMMUNICATION। तो Non Verbal COMMUNICATION क्या होता है? वर्बल में हम यू वर्ड्स यूज़ कर रहे थे ना, शब्दों का प्रयोग कर रहे थे अपनी इन्फॉर्मेशन को दूसरों तक पहुंचाने के लिए। अब Non Verbal COMMUNICATION में हम क्या करते हैं? विदाउट वर्ड्स, जब हम बिना शब्दों के प्रयोग किए अपने इन्फॉर्मेशन को दूसरों तक पहुँचा रहे हैं तो उसको बोलते हैं Non Verbal COMMUNICATION। अब Non Verbal COMMUNICATION कैसा होता है? तो facial expression, eyes, touching, time of voice, means आप ऐसे मुँह बना रहे हो, आईज ऊपर नीचे कर रहे हो, या फिर किसी तरह की बॉडी की एक्टिविटी ऐसी हो रही है हमारी जिससे लोगों को कुछ, अ, सिग्नल जा रहा हो। ओके, मतलब मैं कुछ बोल नहीं रही, शब्दों का प्रयोग नहीं कर रही हूँ, बट मेरे बॉडी एक्टिविटी, मेरे फेस के एक्सप्रेशंस, मेरे आईज, ये सारे शो करते हैं, अ, अगर कोई सिग्नल देते हैं तो वो होता है आपका Non Verbal COMMUNICATION। अच्छा, अभी देखो सिर्फ ये नहीं, कोई dress, posture, spatial distance, dress भी बिना बोले, बिना शब्दों का प्रयोग किए बहुत कुछ बोल जाता है। ओके, लाइक कोई कैजुअल, हम लोग बोलते हैं ना वो कैजुअल वियर, पार्टी वियर, है ना, तो वो कैजुअल वियर, पार्टी वियर वो क्यों होता है, वो कैसा, तो उसमें क्या होता है, कैजुअल वियर, कैजुअल पहने हुए मतलब डेली में जैसा पहन रहे हैं हम, और पार्टी में जा रहे हैं तो कुछ अच्छा पहन रहे हैं, तो वो कुछ बोल तो नहीं रहा ना, पर लोग समझ जाते हैं कि ये क्यों इसने ऐसी ड्रेस पहन रखी है। ठीक है, पोस्चर, पोस्चर से भी बहुत सारे, हमारे हाथ कैसे हैं, मैं कैसे बैठी हूँ, तो ये पोस्चर से भी बहुत कुछ समझ आ जाता है देखकर। तो ये भी हो गया non verbal communication. Spatial distance, हम कितनी दूरी मेंटेन कर रहे हैं, तो ये सब हम नेक्स्ट स्लाइड पे देखेंगे, अभी आगे चलते हैं। तो it is suitable when the parties, अब देखो ये सूटेबल कब है, कब हम Non Verbal Communication mostly हम कब करते हैं, जब दो parties, when the parties to communication do not understand one common language, जब दो लोग एक कॉमन लैंग्वेज को नहीं पकड़ पा रहे हैं, नहीं समझ रहे हैं, तो हम यूज़ करते हैं Non Verbal Communication. तो हम इशारों इशारों में लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंचाना चाहते हैं। लाइक अब कोई जिसने कभी नहीं सुना बंगाली, ठीक है, कभी नहीं सुना बंगाली, और वो वेस्ट बंगाल आया, जिसने उसने कभी नहीं सुना ना कभी बोला है उसने, वो तो वो फर्स्ट टाइम जब बंगाल आएगा, वेस्ट बंगाल आएगा, तो फिर वो कैसे बातें करेगा लोगों से, इशारों में ही बोलेगा ना, उसे समझ नहीं आ रहा ना, वो उनकी बातों को समझ सकता है ना वो बेचारा अपनी बात समझा सकता है, तो वो क्या करेगा, इशारों में बातें करेगा। तो तब हम यूज़ करते हैं Non Verbal Communication. And communicate और कब यूज़ होता है Non Verbal Communication, तो the people who are differently abled, वो लोग जो बोल नहीं सकते, सुन नहीं सकते, तो फिर वो क्या करते हैं, वो इशारों में ही लोगों तक अपनी बातें पहुंचाते हैं। तो तब भी यूज़ होता है जो COMMUNICATION जब वो कर रहे होते हैं तो उस COMMUNICATION को भी Non Verbal Communication ही बोलते हैं। हाँ, तो अभी देखो Non Verbal Communication के types क्या हैं। तो Non Verbal Communication के में आता है आपका काइनेसिक्स, सेकेंड, हाँ देखो Non Verbal Communication में आपका आता है मतलब कैसे हम बिना शब्दों के प्रयोग किए किस तरीके से लोगों तक बातें पहुंचा रहे हैं, तो बॉडी लैंग्वेज से, टच से, space distancing, voice modulation, colour, time language, smell, eyes, इन सब तरीकों से हम पहुंचा रहे हैं इंफॉर्मेशन दूसरों तक। तो इनका ना, इनको ना एक अलग वर्ड दे रखा है COMMUNICATION में, ओके, अलग तरीके से COMMUNICATION का एक अलग वर्ड दे रखा है इनको। तो जैसे अब हम एक एक करके देखते हैं। काइनेसिक्स, तो काइनेसिक्स क्या होता है? काइनेसिक्स मीन्स जब हम लोगों तक इंफॉर्मेशन अपने बॉडी लैंग्वेज के थ्रू पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। लाइक अगर मैं लीन होकर बैठी हूँ बिल्कुल ऐसे थक हार कर, तो वो शांति से बैठ गई, तो फिर क्या बोलोगे, अरे ये तो थक गई है लगता है, टायर्ड है। और मैं बिल्कुल स्ट्रिक्टली बिल्कुल अच्छे से कॉन्फिडेंटली बैठी हूँ तो अच्छा चलो ये कॉन्फिडेंट है बिल्कुल, ओके ऐसा। तो हमारा बॉडी लैंग्वेज बहुत सारी बातें बोल गया बिना किसी वर्ड के, तो वो तब हम उसको बोलते हैं काइनेसिक्स। अब हैप्टिक्स क्या है? तो हैप्टिक्स मीन्स टच। जब हम हमारा हमें ना टच से भी बहुत कुछ पता चलता है, जैसे गुड टच बैड टच होता है ना, लाइक कोई अगर आपको टच कर रहा हो तो आपको उससे उसके इंटेंशंस पता चल जाते हैं कि वो कहना क्या चाह रहा है, कि कि वो किस तरह का टच है उसका, वो क्या कहना चाह रहा है, तो तब हम तो उसको बोलते हैं हैप्टिक्स। ओके, बिना शब्द के प्रयोग किए वो ट, उसके टच से ही हमें बातें समझ आ गई तो उसे बोलते हैं हैप्टिक्स। अब आया स्पेस डिस्टेंसिंग। तो स्पेस डिस्टेंसिंग को सुनना अच्छे से, इसको ये क्या है, लाइक देखो अब हम अपने पेरेंट्स के साथ बैठे होते हैं तो हमारा पेरेंट्स के साथ कैसा रिलेशन है, हमारा पेरेंट्स के साथ बहुत ही इंटीमेट रिलेशन है, या हमारे स्पाउस हैं, किसी के भी स्पाउस के साथ किसी का कैसा रिलेशन होता है, बहुत इंटीमेट रिलेशन होता है, क्लोज होता है। वही टीचर के साथ कैसा रिलेशन है, अच्छा खासा डिस्टेंस मेंटेन करके रखा है हमने, बॉस के साथ अच्छा खासा डिस्टेंस मेंटेन करके रखा है। तो इस तरह से ये भी बिना बोले बिना शब्द के प्रयोग किए बहुत कुछ बोल जाता है। स्पेस देख करके हम गेसिंग कर सकते हैं, तो उसको बोलते हैं प्रॉक्सिमिक्स। अभी वॉइस मॉड्यूलेशन, पैरा लैंग्वेज, तो पैरा लैंग्वेज क्या है, अब देखो कोई अगर आ, कुछ बोल रहा है तो बिल्कुल जल्दी जल्दी बोल रहा है, ठीक है, या फिर पूरे आ, आराम आराम से बोल रहा है, तो उससे पता चल जाता है ना कि वो पर्सन एक्साइटेड है या सैड है, बोलने के तरीके से पता चल जाता है, ठीक है। या तो कोई चिल्ला रहा हो, बिल्कुल रो रहा हो, तो वो रो रहा है तो उससे भी हमें पता चल जाता है कि कुछ प्रॉब्लम है, शायद कुछ क्वेरी है उसको, तो वो हो गया आपका पैरा लैंग्वेज, ठीक है। अभी कलर, देखो कलर भी बिना वर्ड के यूज़ किए ना बहुत कुछ बोल जाता है। जैसे आपने वो पीके मूवी देखी होगी, पीके मूवी में क्या होता है, वो बेचारा आमिर खान उसमें कंफ्यूज रहता है कि कभी कोई रेड पहन के शादी में जा रहा है तो कोई वाइट पहन के शादी में जा रहा है, तो आखिर ये हो क्या रहा है। तो कलर ना बहुत कुछ बोल जाता है, ठीक है। कलर से हमें बहुत कुछ पता चलता है कि वो पर्सन क्या है, कि वो क्या बोलना चाह रहा है, वो इंसान कर क्या रहा है, ठीक है। लाइक देखो रोजेज में भी ना रेड रोज़ का अलग मतलब होता है, वाइट रोज़ का अलग मतलब होता है, येलो रोज़ का अलग मतलब होता है। तो वो कलर से ही पता चल रहा है ना हमें, वर्ड्स तो वो यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो वो हो गया आपका क्रोमेटिक्स।
अब टाइम लैंग्वेज, तो टाइम लैंग्वेज भी ना बहुत कुछ टाइम से भी हमें पता चलता है। लाइक कोई पर्सन अगर आ, कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, कोई स्कूल का स्टूडेंट है कोई, वो ना अगर उसका उसकी क्लास लगती है आठ से और वो डेली साढ़े आठ में पहुँचता है, फिर उसकी टीचर उसको क्या करती है, पनिश करती है, फिर वो बाहर रहता है खड़े और मस्त मज़े में लेता है बाहर खड़े रह करके। तो वो क्या हो रहा है, तो वो भी है, तो वो टाइम शो कर रहा है ना, टाइम बता रहा है कि किस तरह से उसमें, मतलब वो शब्दों का प्रयोग नहीं कर रहा, बट वो जो टाइम की टाइम में वेरिएशन आ रही है वो बता रहा है कि वो बच्चा कितना इंटरेस्टेड है क्लास के लिए और कितना नहीं। तो शब्द का प्रयोग नहीं हुआ, बट फिर भी उसके एक्टिविटी से हमें पता चल गया बात। अब ऑल्फैक्टरी क्रोनिमिक्स हो गया हमारा। अब हम करते हैं ऑल्फैक्टरी साइंस। तो ऑल्फैक्टरी साइंस क्या है? मीन्स स्मेल। स्मेल के थ्रू भी हमें बहुत सारी चीज़ें पता चलती है ना। लाइक घर पे देखो कोई भी सब्ज़ी बनी हो तो क्या नहीं भी देखने जाओ ना फिर भी स्मेल से पता चल जाता है, अच्छा अरे ये तो वो वाली सब्ज़ी बनी है लगता है, है ना। तो वो शब्द का प्रयोग नहीं हुआ उसमें, बट स्टिल हमें समझ आ गया कि वो वाली सब्ज़ी बनी होगी। तो स्मेल से भी Non Verbal Communication, स्मेल से भी COMMUNICATION होता है। अब हम आते हैं ऑक्यूलेसिक्स। तो ऑक्यूलेसिक्स मीन्स आई के थ्रू जो COMMUNICATION हो रहा है। तो आई के थ्रू कैसे COMMUNICATION होता है? ऐसे टेढ़े मेढ़े आईज बना रहे हैं, ऊपर नीचे कर रहे हैं, ठीक है। या तो वो बोलते हैं ना कि आईज कभी झूठ नहीं बोलती। अब आईज टू आईज मिला करके देख, कोई बोल रहा है मतलब वो झूठ नहीं बोल रहा, सच बोल रहा है। पर अगर वो आई टू आई नहीं मिला रहा मतलब वो पक्का झूठ बोल रहा होगा। ऐसा करते हैं ना, तो वो बिना बोले वो भी आ, अपनी बातें कह गया, ठीक है। इशारों इशारों में बहुत सारी बातें हो गई आइज़ के इशारे से, ठीक है। तो वो होता है आपका Non Verbal Communication. तो हमने Non Verbal Communication कर लिया है, ओके। तो चलो ठीक है, ये हो गया हमारा Non Verbal Communication. I hope आपको समझ आ गया होगा। तो अब क्लास को रैप अप करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें और मुझसे जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। और फ्रेंड्स, आपको कंटेंट रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो या आप मुझसे किसी भी और टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करो और मेरे telegram channel को ज़रूर से ज्वाइन करना। ये रहा मेरा टेलीग्राम, सेकेंड, ये रहा मेरा telegram channel We Learning। आप इस पे जाना और इसको ज़रूर से ज्वाइन करना। इस पे मैं नोट्स दूंगी और कुछ वीडियो audio lectures प्रोवाइड करूंगी। Okay, so that's all for today's class. Thank you. Keep on learning.